हेलो गाइज, वेलकॉम बैक तो प्रिंसिस बिद लाइफस्टाइल चैनल और गाइज, मैं आपके साथ एक चीज और क्लियर करना चाहूंगी मेरे इस चैनल पर आपको ब्लॉक्स भी मिलेंगे और मेकप से रिलेटेड वीडियो भी मिलेंगी जैसे DIY हो गया, और भी ब्यूटी टिप्स हो गया ऐसी वीडियो भी मिलेंगी तो आज की रेमेडी है होममेड फेस पैक तो इसे बनाने के लिए मैंने एक कटोरी में बेसन ले लिया है ये देखिए, आप उतना ही बेसन ले जितने आपको फेस पैक बनाना है जितनी आपको required है, आप उतना ले सकते हैं मैंने ये 3-4 चमच बेसन ले लिया है और अब मैं इसके अंदर ये healthy powder एड़ करूँगी तो मैंने healthy powder एक चमच डाला है इसके अंदर और इसे अच्छे से मिलाऊंगी इसी तरीके से और इसे मिलाने के बाद अब मैं इसमें दूद एड़ करूँगी ये मैंने थोड़ा से इसमें दूद डाला है और अब मैं इसे अच्छे से mix करूँगी यहाँ पर आप दूद की जगे दही भी ले सकते हैं अगर आपकी skin oily है तो आप दही ले मेरी skin जो है वो normal है ना ही oily है जादा ना ही dry है तो मैं इसके अंदर दूद एड़ कर रही हूँ अगर आपकी skin oily है तो आप दही डालिए और guys इसे आप घर में बहुत ही इजली तरीके से बना सकते हैं और जो जो चीजों की इसमें जरूरत है वो आसानी से घर में मिल जाती है जैसे की guys आप जानते हैं कि हल्दी जो है उसमें बहुत से ऐसे गुण होते हैं जो हमारी skin के लिए बहुत ही useful होते हैं और जो नीबू है वो एक bleach का काम करता है हमारी skin के लिए और जो दूद है इसमें भी काफी vitamins होते हैं calcium होता है तो यह सारी चीजे जो है यह normal हैं तो आप घर में बना कर अगर इसे use करेंगे तो आपकी skin के लिए बहुत ही अच्छा होगा और इसका कोई side effect भी नहीं होगा और guys यहाँ पर देखिए यह बहुत ही अच्छे से mix हो चुका है और हम इसे जितना ज़्यादा फैटेंगे उतना ही ज़्यादा यह अच्छा result देगा अच्छे से mix हो जाएगा और अब हम इसके अंदर नीबू add करेंगे तो यहाँ पर देखिए मैंने नीबू cut कर लिया है और मैं अब इसके अंदर इसको डालूँगी छे से साथ drops मैंने नीबू को इसमें add कर दी है और अब मैं इसे फिर अच्छे से mix करूँगी तो guys तैयार है हमारा homemade face pack और guys आप इसे एक बार try जरूर करिए I hope आपको आज की remedy अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगी है तो चैनल को subscribe जरूर कर लें और वीडियो को like भी करें और इस remedy को एक बार try जरूर करिए तो चलिए फिर मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए bye bye and take care